लुटेरों के गिरों का परदाफाश, चार गिरफतार, पिस्टल और कार्तूस बरामत द्वारका जिला पुलिस ने लुटेरों के गिरों का परदाफाश करते हुए चार बदमाशों को गिरफतार किया है बदमाशों के कबजे से 6 सोने की चैन, 3 मोबाइल फोन, 3 चोरी की मोटर साइकले भी बरामत की गई है इनकी गिरफतारी से लूट पार्ट, स्नैचिंग, वाहन चोरी और 16 अधिनियम के कुल 23 मामलों का खुलासा हुआ है पकड़े के आरोपियों की पैचान अनिल, अफदेश, सिकंदर और राजू के रूप में हुई है द्वारका जिले के DCPM हर्शवर्दन ने बताया कि पुलिस को द्वारका जिले में डकैती, लूट और स्नैचिंग की गटनाओं को अंजाम देने वाले लुटेरों के संबन में खूफिया जानकारी मिल रही थी पुलिस की एक टीम को गठित किया गया, जाच के दोरान पुलिस को ये जानकारी मिली कि चार बदमाश दो मोटरसाइकल पर जैन रोड मोहन गारडन में स्नैचिंग करने आएंगे पुलिस ने जैन रोड के पास जाल बिचाया और दो मोटरसाइकलों पर सवार चार लड़कों को टीम ने पकड़ लिया पुस्ताच के दोरान उनकी पैचान अनिल निवासी, मोहन गारडन, अफदेश कुमार, निवासी, नजबगड, अलेक्जेंडर, निवासी, उत्तमनगर के रूप में हुई है तलाशी के दोरान आरूपी अनिल और अफदेश के पास से दो देशी पिस्टल बरामत हुई है पुस्ताच के दोरान उनके पास से कुल पांच लूटी गई सोने की चैन, मुतुट फाइनेंस की एक परची और तीन लूटे गए मोबाइल फोन भी बरामत किये गए इसके अलावा बदमाशों के गिरों ने विकासपुरी और जनकपुरी के आसपास के शेत्र में किये गए अपराधों में अपनी सनलिप्तिता का खुलासा किया अनिल थाना मोन गाडन का घोशित बदमाश है और पहले लूट पार्ट के 14 मामलों में शामिल रहा था अब देश कुमार रन्होला थाने का घोशित बदमाश है और उस पर लूट पार्ट तता स्नैचिंग के 26 से जादा मामले दर्ज है पुलिस ने सभी के खिलाब मामला दर्ज करके आगे की कारवाई शुरू कर दी है टॉप स्टोडी विरो के लिए दिल्ली से राकेश रावत की रिपोर्ट